स्वागत है आपका YouTube channel Tet Fact Academy में। मैं हूं शशिकांत राय। आज के वीडियो में हम बात करेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के बारे में और इसमें हम जानेंगे कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में के जो प्रमुख बिंदु हैं वो क्या क्या हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस। नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस को कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। इससे पूर्व उन्नीस सौ अड़सठ एवं उन्नीस सौ छियासी में शिक्षा नीति लागू की गई थी। उन्नीस सौ बानवे में इस नीति में कुछ संशोधन किए गए थे। पूर्व इसरो प्रमुख के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में विशेषज्ञों की एक समिति ने नई शिक्षा नीति का मसौदा तैयार किया है, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट ने बुधवार को मंजूरी दी। इसके तहत मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। जी डी पी का छह फीसद शिक्षा में खर्च करने का लक्ष्य है, जो अभी चार दशमलव चार तीन फीसद है। नई शिक्षा नीति का लक्ष्य दो हज़ार तीस तक तीन से अठारह आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चे को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस की मुख्य बातें। नई शिक्षा नीति में पांचवी क्लास तक मातृभाषा, स्थानीय क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात कही गई है। इसे क्लास आठ या उससे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। विदेशी भाषाओं की पढ़ाई सेकेंडरी लेवल से होगी। हालांकि नई शिक्षा नीति में यह भी कहा गया है कि किसी भी भाषा को तोहफा नहीं जाएगा। साल दो हज़ार तीस तक स्कूली शिक्षा में सौ प्रतिशत G E R gross enrolment ratio के साथ माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। अभी स्कूल से दूर रह रहे दो करोड़ बच्चों को दोबारा मुख्यधारा में लाया जाएगा। इसके लिए स्कूल के बुनियादी ढांचे का विकास एवं नवीन शिक्षा केंद्रों की स्थापना की जाएगी। स्कूल पाठ्यक्रम के टेन प्लस टू के ढांचे की जगह five plus three plus three plus four का नया पाठ्यक्रम संरचना लागू किया जाएगा, जो क्रमशः तीन से आठ, आठ से ग्यारह, ग्यारह से चौदह और चौदह से अठारह वर्ष के बच्चों के लिए है। इसमें अब तक दूर रखे गए तीन से छह साल के बच्चों को स्कूली पाठ्यक्रम के तहत लाने का प्रावधान है, जिसे विश्व स्तर पर बच्चे के मानसिक विकास के लिए महत्वपूर्ण चरण के रूप में मान्यता दी गई है। एन सी ई आर टी आठ वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और शैक्षणिक ढांचा विकसित करेगा। स्कूलों में शैक्षणिक धाराओं, पाठ्य गतिविधियों और व्यावसायिक शिक्षा के बीच खास अंतर नहीं किया जाएगा।
नई प्रणाली में प्री स्कूल इनके साथ बारह साल की स्कूली शिक्षा और तीन साल की आंगनवाड़ी होगी। इसके तहत छात्रों की शुरुआती स्टेज की पढ़ाई के लिए तीन साल की प्री प्राइमरी और पहली तथा दूसरी क्लास को रखा गया है। अगले स्टेज में तीसरी, चौथी और पांचवी क्लास को रखा गया है। इसके बाद मिडिल स्कूल यानी छह से आठ कक्षा में सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन कराया जाएगा। सभी छात्र केवल तीसरी, पांचवी और आठवीं कक्षा में परीक्षा देंगे। दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा पहले की तरह ही जारी रहेगी। बच्चों के समग्र विकास करने के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इन्हें नया स्वरूप दिया जाएगा। एक नया राष्ट्रीय आकलन केंद्र परख, समग्र विकास के लिए कार्य प्रदर्शन आकलन, समीक्षा और ज्ञान का विश्लेषण एक मानक निर्धारक निकाय के रूप में स्थापित किया जाएगा। पढ़ने, लिखने और जोड़ घटाव अर्थात संख्यात्मक ज्ञान की बुनियादी योग्यता पर जोर दिया जाएगा। बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान की प्राप्ति को सही ढंग से सीखने के लिए अत्यंत जरूरी एवं पहली आवश्यकता मानते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि शिक्षा मंत्रालय द्वारा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना किए जाने पर विशेष जोर दिया गया है। सामाजिक और आर्थिक नजरिए से वंचित समूह एस ई डी जी की शिक्षा पर विशेष जोर दिया जाएगा। शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय प्रोफेशनल मानक राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा वर्ष दो हज़ार बाईस तक विकसित किया जाएगा, जिसके लिए N C E R T, S C E R T, शिक्षकों और सभी स्तरों एवं क्षेत्रों के विशेषज्ञ संगठनों के साथ परामर्श भी किया जाएगा। छठी क्लास से वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे। इसके तहत इच्छुक छात्रों को छठी क्लास के बाद से ही इंटर्नशिप कराई जाएगी। इसके अलावा म्यूजिक एवं आर्ट्स को बढ़ावा दिया जाएगा और इन्हें पाठ्यक्रम में लागू किया जाएगा। उच्च शिक्षा के लिए एक सिंगल रेगुलेटर होगा। लॉ और मेडिकल शिक्षा को छोड़कर समस्त उच्च शिक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण व्यापक निकाय के रूप में भारत में उच्च शिक्षा आयोग का गठन किया जाएगा। उच्च शिक्षा में दो हज़ार पैंतीस तक पचास फीसद ग्रास एनरोलमेंट रेशो पहुंचाने का लक्ष्य है। फिलहाल दो हज़ार अठारह के आंकड़ों के अनुसार यह छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत है। इसके अलावा उच्च शिक्षा में तीन दशमलव पाँच करोड़ नई सीटें जोड़ी जाएंगी। पहली बार मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू किया गया है। आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर चार साल इंजीनियरिंग पढ़ने या छह सेमेस्टर पढ़ने के बाद किसी कारणवश आगे नहीं पढ़ पाते हैं तो आपके पास कोई उपाय नहीं होता था, लेकिन मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन से चार साल के बाद डिग्री मिल जाएगी। इससे उन छात्रों को बहुत फायदा होगा जिनकी पढ़ाई बीच में किसी वजह से छूट जाती है। नई शिक्षा नीति में छात्रों को यह आज़ादी भी होगी कि अगर वह कोई कोर्स बीच में छोड़कर दूसरे कोर्स में दाखिला लेना चाहें तो पहले कोर्स से एक खास निश्चित समय तक ब्रेक ले सकते हैं और दूसरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं।
उच्च शिक्षा में कई बदलाव किए गए हैं। जो छात्र रिसर्च करना चाहते हैं उनके लिए चार साल का डिग्री प्रोग्राम होगा और जो लोग नौकरी में जाना चाहते हैं वह तीन साल का ही डिग्री प्रोग्राम करेंगे। लेकिन जो रिसर्च में जाना चाहते हैं वह एक साल के एम ए के साथ चार साल के डिग्री प्रोग्राम के बाद सीधे पी एच डी कर सकते हैं, उन्हें एम फिल करने की जरूरत नहीं होगी। ई पाठ्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित किए जाएंगे, वर्चुअल लैब विकसित की जा रही है और एक राष्ट्रीय शैक्षिक technology forum N E T F बनाया जा रहा है। शोध करने के लिए और पूरी उच्च शिक्षा में एक मजबूत अनुसंधान संस्कृति तथा अनुसंधान क्षमता को बढ़ावा देने के लिए एक शीर्ष निकाय के रूप में नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी। एन आर एफ का मुख्य उद्देश्य विश्वविद्यालयों के माध्यम से शोध की संस्कृति को सक्षम बनाना होगा। नेशनल रिसर्च फाउंडेशन स्वतंत्र रूप से सरकार द्वारा एक बोर्ड ऑफ गवर्नेंस द्वारा शासित होगा। उच्च शिक्षा संस्थानों को शुल्क चार्ज करने के मामले में और पारदर्शिता लानी होगी। S C, S T, O B C और अन्य विशिष्ट कैटेगरी से जुड़े हुए छात्रों की योग्यता को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया जाएगा। छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले छात्रों की प्रगति को समर्थन प्रदान करना, उसे बढ़ावा देना और उनकी प्रगति को ट्रैक करने के लिए राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल का विस्तार किया जाएगा। निजी उच्च शिक्षण संस्थानों को अपने यहाँ छात्रों को बड़ी संख्या में मुफ्त शिक्षा और छात्रवृत्ति की पेशकश करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। महामारी और वैश्विक महामारी में वृद्धि होने के परिणाम स्वरूप ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सिफारिशों के एक व्यापक सेट को कवर किया गया है, जिससे जब कभी और जहां भी पारंपरिक और व्यक्तिगत शिक्षा प्राप्त करने का साधन उपलब्ध होना संभव नहीं है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के वैकल्पिक साधनों की तैयारी को सुनिश्चित करने के लिए स्कूल और उच्च शिक्षा दोनों को ई शिक्षा की जरूरतों को पूरा करने के लिए एम एच आर डी में डिजिटल अवसंरचना, डिजिटल कंटेंट और क्षमता निर्माण के उद्देश्य से एक समर्पित इकाई बनाई जाएगी। सभी भारतीय भाषाओं के लिए संरक्षण, विकास और उन्हें जीवंत बनाने के लिए नई शिक्षा नीति में पाली, फारसी और प्राकृतिक भाषाओं के लिए एक Indian Institute of Translation and Interpretation राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना करने, उच्च शिक्षण संस्थानों में संस्कृत और सभी भाषा विभागों को मजबूत करने और ज्यादा से ज्यादा उच्च शिक्षण संस्थानों के कार्यक्रमों में शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा और स्थानीय भाषा का उपयोग करने की सिफारिश की गई है। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप अपने सुझाव दे सकते हैं। जल्द ही हम अपने अगले नए वीडियो के साथ में पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।